नमस्कार, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज हम जिस टॉपिक पे बात करना चाह रहे हैं उस पर अक्सर TTE से बहस हो जाती है पैसेंजर की, क्योंकि मैं खुद TTE हूँ तो मैं भी ये सब प्रॉब्लम ये सब ट्रेन में झेलता हूँ। आज हम जिस टॉपिक पे बात करना चाह रहे हैं वो है child ticket, यानी मेरा बच्चे का जो हाफ टिकट है, फुल टिकट है, ये कैसे पता चलेगा कि उसको कितना फेयर और कहाँ फ़ाइन देना पड़ सकता है अगर उसको बिना टिकट यात्रा करा रहे हैं तो। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। तो आज हम बात करेंगे जो बच्चे हमारे ट्रेन में जाते हैं उनका टिकट कौन सी उम्र से लगता है और कहाँ तक उनको बच्चा माना जाता है। यानी रेलवे की नज़र में वो एक पैसेंजर है और माँ बाप की नज़र में वो बच्चा ही रहता है। अक्सर माँ बाप बोलते हैं ये तो अभी बच्चा है, उसकी उम्र भले ही कितनी भी हो, लेकिन वो बोलते हैं TTE को ये तो बच्चा ही है सर, इसका क्या टिकट लगेगा, ये तो हाफ टिकट भी नहीं है। तो वहाँ पे उनको क्या है, नियम की जानकारी ना होने के कारण से ऐसा वो बोलते हैं, उनकी भी कोई गलती नहीं। आज हम आपको इसी नियम के बारे में विस्तार से बताने जा रहे हैं। तो दोस्तों, जीरो से पाँच साल के बच्चों का टिकट रेलवे में नहीं लगता है, यानी आप अपने जीरो से पाँच साल तक के बच्चों को सफ़र फ्री में करा सकते हैं, चाहे वो जनरल हो, एसी या स्लीपर कैटेगरी में हो। वहीं अगर हम बात करें नियम जो 6 मार्च 2020 के 12 सेक्शन के अकॉर्डिंग, जो सर्कुलर नंबर 12 है, उसके अकॉर्डिंग रेलवे ने एक बहुत अच्छा नियम निकाला है। अगर आपका बच्चा जीरो से पाँच साल तक का है, वैसे तो फ्री है, लेकिन अगर आपको उसको सीट चाहिए, यात्रा के दौरान उसके नाम से उसको सीट चाहिए, तो आप उसका सीट फुल किराया दे के ले सकते हैं, यानी आप उसका नाम फॉर्म में भर के उसका सीट रिजर्व करा सकते हैं। जी हाँ, एक तरफ तो रेलवे फ्री में लेके जा रही है, अगर आपको फ्री में नहीं जाना है, आपको उसके नाम का सीट चाहिए, तो बिल्कुल उसको पे करके आप सीट ले सकते हैं। वहीं पाँच से बारह साल तक के बच्चों का हाफ टिकट लगता है, यानी जनरल, स्लीपर और एसी। हाफ टिकट आपको लेना ही पड़ेगा, चाहे आप जनरल टिकट ले या रिजर्वेशन के थ्रू आप उसका रिजर्वेशन कराएँ, उसमें भी आधा फेयर लगेगा, या एसी में, जो भी जिस कैटेगरी में आप यात्रा कर रहे हैं। अगर आपका बच्चा पाँच साल से ऊपर और ग्यारह साल यानी अंडर बारह साल है, तो आपको अगर बिना टिकट TTE पकड़ लेता है बच्चे को, तो उसका फ़ाइन देना पड़ सकता है, यानी उसका हाफ किराया और ढाई सौ रुपये जुर्माना, यानी आपको वहाँ पे ज़्यादा देना पड़ सकता है। क्या होता है कि कभी-कभी स्लीपर में कई माँ बाप जो अपने बच्चे जो आठ साल, नौ साल के, ग्यारह साल के बच्चे रहते हैं, उनको फ्री में ले जाते हैं और वो TTE उनको बोलते हैं, जैसे हम लोग बोलते हैं उनका फ़ाइन बनेगा, तो वो मानते नहीं। तो ये नियम है दोस्तों, पाँच साल से ऊपर के बच्चों का हाफ टिकट लगता है, यानी बारह साल तक के या बारह साल नीचे, थोड़ा ग्यारह साल ले लीजिए, ग्यारह साल तक के बच्चों का हाफ टिकट लगता है। तो इससे बचने के लिए कम से कम आप जर्नल टिकट लेके ही यात्रा करें। उस पर भी आपका चेंजिंग कर सकता है TTE और कई TTE छोड़ भी देते हैं बच्चों को देख के, लेकिन नियम के अनुसार उसको फ़ाइन करना है। अब दोस्तों मैं बताना जा रहा हूँ कि जैसे आपको अपने बच्चों को सीट नहीं लेना है, यानी उसका नाम आप मेंशन भी करा सकते हैं टिकट पे, यदि आप स्लीपर क्लास में जा रहे हैं और उसका नाम आपको अपने रिजर्वेशन जो टिकट है उसमें मेंशन कराना है, तो आप ज़ीरो से पाँच साल तक के बच्चों का नाम लिख के या ऑनलाइन से जिसके माध्यम से आप रिजर्वेशन करा रहे हैं उस माध्यम के थ्रू आप उनका आवेदन दे सकते हैं, यानी उनका नाम ले सकते हैं, दे सकते हैं और उनको लिख सकते हैं कि हमको सीट नहीं चाहिए, तो उसके लिए आपको रेलवे एक रुपये चार्ज नहीं करेगी। तो दोस्तों हमेशा इस चीज़ का ध्यान रखिए, ख्याल रखिए, बच्चे माँ बाप की नज़र में बच्चे होते हैं, रेलवे की नज़र में नहीं होते हैं। तो इस बात का आइंदा से आप हमेशा ख्याल रखिएगा कि अपने बच्चे का प्रॉपर टिकट लेके चलिएगा और उसकी एज का बिल्कुल निश्चित कर लीजिएगा कि उसकी उम्र पाँच साल से नीचे है या पाँच साल से ऊपर है। धन्यवाद।